हाय दोस्तों, welcome to my YouTube channel और मेरा नाम है शौकीन। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, हम अपने चैनल पर एक अकाउंटिंग सीरीज रन कर रहे हैं पूरी बेसिक से एडवांस लेवल तक। तो उसी में हम आज जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जो सीखने वाले हैं, हम फिक्स एसेट रजिस्टर का यूज़ सीखने वाले हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपको फिक्स एसेट्स का ट्रीटमेंट बताया था कि आप कैसे फिक्स एसेट्स के जब आपको इनवॉइसेस आते हैं या उनके रिपेयर एंड मेंटेनेंस के बिल आते हैं तो उनको आप किस तरह से अपनी बुक्स में रिकॉर्ड कर सकते हैं, कैसे उसको आइडेंटिफाई करेंगे कि कैपिटलाइज है या नहीं। अगर आपने वो वीडियो मिस कर दिए तो जाकर हमारे प्लेलिस्ट में आप चेक कर सकते हैं। फर्दर आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ फिक्स एसेट्स रजिस्टर के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। ठीक है, सबसे पहले मैं हेडर डाल देता हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। Fix assets register, fine. इसका बेनिफिट मैं आपको बताऊंगा क्यों हम लोगों को फिक्स एसेट्स रजिस्टर मेंटेन करना चाहिए। देखिए दोस्तों, ड्यूरिंग द पीरियड आपको जो इनवॉइसेस रिसीव होते हैं, आपको सबसे पहले इनवॉइसेस आते हैं ड्यूरिंग द पीरियड. आप कोई भी मतलब एसेट्स बाय करते हैं, वो इनवॉइसेस आते हैं, आप उनकी पेमेंट्स करते हैं, वो एक अकाउंटिंग आप जो ट्रीटमेंट करते हैं अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में, वो जनरली होता है। फर्दर ईयर एंड पे जब आप अपनी बैलेंस शीट वगैरह ड्राफ्ट कराते हैं तो आपके जो ऑडिटर्स होते हैं, आपके जो ऑडिटर्स होते हैं वो कहते हैं कि भाई हमें आप इनवॉइसेस दीजिए सारे के सारे जो भी आपके ओरिजिनल इनवॉइसेस आए। फाइन, वो आपसे ओरिजिनल इनवॉइसेस मांगते हैं। कई बार होता क्या है, ऑडिटर्स की मैं बात ना करूं, आप ऐसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं जो बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है। सपोज आप किसी स्कूल में काम कर रहे हैं, स्कूल की अकाउंटिंग कर रहे हैं आप, ठीक है, या आपके आउटलेट्स वगैरह हैं, आउटलेट हैं, आपकी कंपनी जो है उसके आउटलेट्स वगैरह हैं, सपोज मोबाइल फ़ोन के आउटलेट्स हैं, आप समझ रहे हैं मेरी बात, या गाड़ियों के हैं, शोरूम है, बाइक वगैरह का शोरूम हो गया, कार का शोरूम हो गया, तो यहाँ पर या और भी कुछ हो सकता है। यहाँ पर फिक्स एसेट्स बहुत ज़्यादा होती है, तो फिक्स एसेट्स पे आप कंट्रोल कैसे रखेंगे, समझ रहे हैं मेरी बात को, उस पर आप कंट्रोल कैसे रख सकते हैं, तो उसके लिए आपको एक फिक्स एसेट्स रजिस्टर मेंटेन करना होगा। अब आप कहेंगे नहीं सर, फिक्स एसेट्स रजिस्टर क्यों मेंटेन करें जब हम उसकी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो माय डियर फ्रेंड, जब आप रिकॉर्डिंग करते हैं, आपको पता होगा बुक्स ऑफ अकाउंट जब में जब आप रिकॉर्डिंग करते हैं तो आप हर एक इंफॉर्मेशन उसमें रिकॉर्ड नहीं कर पाते। आप जनरली क्या खरीदते हैं, सपोज आपने एक लैपटॉप बाय किया, तो आप सिंपली क्या एंट्री करेंगे, कंप्यूटर या laptop account debit to supplier फाइन। अब मैं पूछूं आपसे कि भाई ये जो लैपटॉप है इसका सीरियल नंबर क्या है, इसका मॉडल नंबर क्या है, इसकी जो हमें वारंटी मिली थी वो कब तक की है, ये लैपटॉप कौन यूज कर रहा है, तो ये इंफॉर्मेशन आपके पास नहीं होगी। तो उन्हीं सारी इंफॉर्मेशन को हम अपने पास इकट्ठा कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे वो मैं बताऊंगा फर्दर। कई बार क्या होता है, ऑडिटर्स आपसे डिटेल मांग लेते हैं कि भाई हमें डिटेल्स दो बनाकर कि भाई ड्यूरिंग the year आपकी क्या-क्या, अ, एसेट्स परचेज हुई हैं, ओपनिंग में क्या आपकी परचेज थी। तो उस केस में भी आपको चैलेंजेस आते हैं। तो आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं वो तो अच्छी बात है, रिकॉर्डिंग करें, बट अगर आप फिक्स एसेट्स रजिस्टर मेंटेन करेंगे, अभी मैं आपको फॉर्मेट दिखाता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा, उससे पर्पस भी पूरा का पूरा। देखिए मैंने एक आपके लिए एक फॉर्मेट तैयार किया है, जस्ट मैं इसको थोड़ा सा ब्रीफ कर देना चाहता हूँ आप लोगों के लिए। देखिए हो सकता है मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, आपका स्कूल है, ठीक है ना, आपकी कई ब्रांचेज हैं स्कूल्स की, और आपने आजकल आपको पता है ऑनलाइन सब चीज़ें हो रही हैं, तो आपने अपने जो टीचर, टीचर्स हैं उनको टैब्स वगैरह दे रखे हैं, कुछ कुछ टीचर्स को आपने पेन टैब दे रखे हैं, कुछ टीचर्स को आपने लैपटॉप दे रखे हैं, कुछ टीचर्स को आपने टैबलेट्स दे रखे हैं। तो अब आप उनको कैसे मतलब रिकॉर्ड कर पाएंगे कि भाई किस बंदे के पास क्या एसेट्स है, किस लोकेशन पे मेरी एसेट्स गई हुई है। फर्दर आपके मोबाइल्स के आउटलेट हैं, समझ रहे हैं हम मेरी बात, मोबाइल के आपके आउटलेट्स आठ दस आउटलेट, आउटलेट्स हैं, तो अब आपको कैसे पता चलेगा भाई किस स्टोर पे बिलिंग के कितने लैपटॉप्स रखे हुए हैं, किस स्टोर पे कितनी चेयर्स हैं, किस स्टोर पे कितनी टेबल्स हैं, ये सारी चीज़ें आप कैसे आइडेंटिफाई कर पाएंगे। तो उसका आपके पास कंट्रोल होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऑडिट, ऑडिट प्रोस्पेक्टिव से तो ये काम आती आती है, और साथ में कोई इनके साथ मतलब गलत नहीं कर सकता, कोई आपकी फिक्स एसेट्स को नुकसान नहीं पहुंचा सकता, चोरी नहीं कर सकता, उन सारी चीज़ों का कंट्रोल रहता है। बड़ी-बड़ी कंपनियां इसको एक पूरा डिटेल्ड मेंटेन करती हैं इसकी, और फर्दर अगर आप इसको मेंटेन करेंगे तो आपके ऑडिट में भी बहुत ज़्यादा काम आएगा। आपके ऑडिटर्स आपसे मांगेंगे, आपके पास इनवॉइसेस भी होंगे और साथ में आप ये समरी दे देंगे उनको उठा के, जी ये रहा। तो अब इसके बेस पर वो डेप्रिसिएशन वगैरह कैलकुलेट करने में उनको आसानी होगी, क्योंकि सारी चीज़ उनको फ्रेम आउट मिलेगी, अदरवाइज उनको चीज़ों को मैनेज करना पड़ेगा। तो देखिए यह सीरियल नंबर है, सिंपली मैं आपको एक बता देता हूँ, आपने अपने जो भी एसेट्स है उसको सीरियल वाइज आप मेंटेन कर सकते हैं, भाई सीरियल नंबर एक, उसके बाद आपने किस डेट में कोई एसेट्स परचेज करी, सपोज आपने 1 मई 2022 में परचेज करी, उसका इनवॉइस नंबर डाल सकते हैं आप कि भाई इनवॉइस नंबर उसका 001 है, कौन वेंडर है जिससे बाई की है, सपोज एचपी से आपने लैपटॉप बाई किया तो आप डाल सकते हैं एचपी लिमिटेड। उसके अलावा यहाँ ग्रुप है, एसेट्स का ग्रुप। अब देखिए एचपी से आप बहुत सारी चीजें खरीद सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ डिस्क्रिप्शन है हमारी, तो डिस्क्रिप्शन में मैं मान लो सपोज आपने प्रिंटर खरीदा, ठीक है, आप यहाँ लिखेंगे प्रिंटर। आपने लैपटॉप खरीदा, आप लिखेंगे यहाँ पे लैपटॉप। आपने खरीदा कीबोर्ड, आप लिखेंगे यहाँ पे कीबोर्ड। आपने माउस खरीदा, आप लिखेंगे माउस। या आपने और कोई अदर एसेट्स आपने बाय करी, आप यहाँ लिख देंगे। उसके बाद एक और एग्जांपल ले लेता हूं मैं आपसे, आपने चेयर बाय करी तो आप यहाँ लिखेंगे चेयर। आपने टेबल बाय करी तो आप लिखेंगे टेबल, ठीक है। इस तरह से कुछ और भी हो सकता है। तो इस केस में आपको कंट्रोल कैसे रखना है, सपोज आप जैसे एचपी से आपने बाय करा, मैं इसको लिख देता हूँ भाई एचपी से सपोज आपने ये बाय करा, तो इसका एसेट्स का ग्रुप मैंने डाल दिया कंप्यूटर में, कंप्यूटर एंड लैपटॉप में इसका मैंने ग्रुप बना लिया जिसके अंदर मैंने डाल दिया ये सारा का सारा, ठीक है। उसके बाद इसके यहाँ मैंने सीरियल नंबर डाल दिए, जो भी आपके पास सीरियल नंबर है वो आप डाल सकते हैं, 1 2 3 4 5, ये जो भी है आपके पास, ठीक है। कितनी कितनी क्वांटिटीज में आपने बाय करे हैं, 10 हैं, 10 हैं, 10 हैं, 10 हैं, फाइन। इनका रेट लिख दो जो भी आप, आपके पास है, आपको लगता है भाई इतने का इसका रेट होगा, मैं लिख देता हूँ एक रफ आइडिया। अब इनकी कॉस्ट आप यहाँ लिख सकते हैं, जो भी आपने कॉस्ट इनकी बाय करी है, फाइन। मैं इसको सिंपली यहाँ कर देता हूँ कॉस्ट। अब यहाँ देखिए, यहाँ मैंने डिपार्टमेंट लिखा है कि भाई ये जो एसेट्स है मेरी किस डिपार्टमेंट में यूज हो रही है, आप मेरी बात समझ रहे हैं। ये 10 लैपटॉप है किस किस डिपार्टमेंट में गए हुए हैं, इसको और आप और बाइफरकेट कर सकते हैं। जैसे अब सपोज 10 लैपटॉप है तो मैं इसको रो इंसर्ट कर लेता हूँ, मेरे को दस लैप दस रोज इंसर्ट कर लिए हैं सपोज, मैं एक एग्जांपल के लिए आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। आपने एक एसेट्स यहाँ डाल दी, सात हजार रुपये की होगी, ऐसे ही आपकी 10 एसेट्स आ जाएंगी यहाँ पर, ठीक है। यहाँ आपकी 10 एसेट्स आ गई। उसके बाद यहाँ 10 एसेट्स का आपका ये आ गया। अब ये किस किस डिपार्टमेंट में, सपोज आपके, अ, एक लाइब्रेरी में आपने लगा रखी है, ये लाइब्रेरी में होगी, ठीक है। दूसरा आपका जो है, अ, प्रिंसिपल के रूम में आपने एक प्रिंटर लगवा रखा है, प्रिंसिपल का रूम हो गया। उसके अलावा, अ, लाइब्रेरी होगी, लैब होगी, लैब में आपने लगवा रखा है, अच्छा लाइब्रेरी और लैब एक साथ आगे कोई बात नहीं, लाइब्रेरी होगी, प्रिंसिपल की लैब होगी, ठीक है। उसके अलावा आप प्रिंटर आपने, अ, सपोज एडमिशन रूम में लगवा रखा है एक, अ, जहाँ पर एडमिशन रूम होता है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ डाल सकते हैं कि भाई ये क्या है। फिर उसके बाद ये लोकेशन आपके सपोज स्कूल्स जो है अलग-अलग लोकेशन पर है, तो आप लिख दीजिए ये आपका रोहिणी में है, सपोज एक स्कूल आपका रोहिणी में है। उसके बाद आपका एक जो स्कूल है शक्ति विहार में है, शक्ति विहार हो गया, ठीक है। एक आपका स्कूल जो है पीतमपुरा में है, या पीतमपुरा हो गया, ठीक है। ऐसे ही जहां भी आपके एसेट्स है। उसके बाद अगर आपने अपने कोई आइडेंटिटी नंबर बना रखे हैं, एक तो ये सीरियल नंबर है जो मशीन ये आप बाय कर रहे हैं उसके साथ आएगा। फर्दर आपने भी कोई अपने एसेट्स के नंबर बना लिए, सपोज आपने बना लिया F A dash zero zero one, F A dash zero zero two. इस तरह से अगर आपने अपने नंबर बनाए तो वो यहाँ दे सकते हैं। फिर अगर आपको इसकी वारंटी वगैरह मिली हुई है कि भाई ये वारंटी वगैरह है इसकी, तो उसकी वारंटी की एक्सपायरी लिख सकते हैं आप। जैसे आप लैप प्रिंटर लाए, प्रिंटर की आपने एक मई को बाय करा, उसने कहा सर हम एक साल की इसकी वारंटी देते हैं आपको, ठीक है, तो आपको यहाँ तीस अप्रैल 2023 डाल देना है, फाइन। इसके अलावा आप एक कॉलम और ऐड कर सकते हैं भाई, अगर किसी पर्सनल बंदे को आपने लैपटॉप अलोकेट किए हुए तो रिस्पॉन्सिबल रिस्पॉन्सी रिस्पॉन्सिबल पर्सन रिस्पॉन्सिबल पर्सन का यहाँ आप नाम डाल सकते हैं कि भाई किस बंदे को इस एसेट्स को आपने दिया हुआ है। हो सकता है ना कि आपने लैपटॉप या पेन टैब वगैरह किसी रिस्पॉन्सिबल पर्सन को दिए हो तो उनका यहाँ नाम डाल सकते हैं, उनका कॉन्टैक्ट नंबर डाल सकते हैं। तो इससे होगा क्या, कल को आपको अपनी एक एक एसेट्स का आइडिया होगा कि भाई क्योंकि एसेट्स कंज्यूम तो हो नहीं रही है। जैसे कि आप गुड्स खरीदते हैं भाई, वो तो खरीदी या उससे मैन्युफैक्चरिंग होकर कुछ फिनिश गुड्स बन गई, या कुछ गुड्स खरीदी आपने सेल कर दी, या आपने कुछ और ऑफिस मेंटेन के लिए कुछ सामान खरीदा, ये वो चीज़ तो है नहीं, ये तो आपके बिजनेस को ऑपरेट करने के काम आ रही है, आपका बिजनेस रन करेंगी ये सारी चीज़ें मिलकर। तो आपको हर एक एसेट्स का आइडिया होगा भाई किसके पास किस कौन सी एसेट्स है मेरी, किस एसेट्स की कब एक्सपायरी हो रही है, किस एसेट्स की क्या आइडेंटिटी नंबर है, किस एसेट्स की क्या कॉस्ट है, कौन रिस्पॉन्सिबल पर्सन है, मेरे laptop and computer and laptop में किस किस तरह की एसेट्स हैं, प्रिंटर है, कीबोर्ड है, लैपटॉप है, फर्नीचर में मेरा क्या क्या है, इलेक्ट्रिसिटी में क्या, इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स में क्या क्या है आपका, फर्नीचर एंड फिक्चर्स में क्या क्या है, मशीनरी में आपका क्या क्या है, ऑफिस इक्विपमेंट में क्या क्या है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। तो आप भी इस फॉर्मेट को अपने लिए कॉपी कर सकते हैं, नोट कर लीजिए आप इसको, तो ये आपके बहुत काम आएगा। अगर आप इस तरह से अकाउंटिंग करेंगे तो होपफुली आने वाले टाइम में आप बहुत अच्छे अकाउंटेंट बन जाएंगे। देखिए हमें काम अलग करना है दूसरों से हटकर, जो दूसरे कर रहे हैं हम भी वैसे ही काम करेंगे तो फिर हमें भी वही पे मिलेगा जो बाकी लोगों को मिल रहा है। हमें पे भी अच्छा चाहिए और हमें ग्रोथ चाहिए अपनी लाइफ में, तो हमें कुछ मतलब हटकर काम करना होगा, चीज़ों को अच्छे से मैनेज करना होगा। तो यही सारी बातें मैं अपनी वीडियोस में बताता रहता हूँ। तो अगर आप फर्स्ट टाइम मेरी वीडियोस को देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और ये आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो कि क्या आपको पता है भाई रजिस्टर कैसे मेंटेन करते हैं, उसको बताओ, उसको दो कि भाई इस तरह से मेंटेन कर ताकि तुझे पता चल सके। तो होपफुली ये वीडियो आपको मतलब काफ़ी यूजफुल रही होगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।